हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारा भारत धीरे धीरे आधुनिकता की ओर बढ़ रहा है और हर कार्य में मशीनों के इस्तेमाल से समय और मेहनत की बचत हो रही है। तो आज का जो वीडियो है ये पशुपालकों के लिए होने वाला है। आज आप लोगों को मैं तीन ऐसी मशीनें बताऊंगा जिनका इस्तेमाल करके आप लोग डेयरी फार्मिंग में अपने काम को बहुत ही आसान बना सकते हैं। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं और आखिरी में आप लोगों को मैं ये भी बताऊंगा कि आप लोग इन मशीनों को कहां से खरीद सकते हैं। तो पहले नंबर पर जो हमारी मशीन है वो है मिल्किंग मशीन, जिसे हम दूध निकालने की मशीन कहते हैं। अगर हम मिल्किंग मशीन के फ़ायदों के बारे में बात करें तो इसका जो पहला फ़ायदा है वो ये है कि दूध निकालने में होने वाले समय की बचत करना। अगर आप दूध की मशीन से दूध निकालते हैं तो आप एक पशुओं की मिल्किंग लगभग पाँच मिनट में कर सकते हैं, जिससे कि आपका बहुत सारा समय बच जाएगा। दूसरा आपका इसमें प्रॉफिट है मजदूर खर्चे को कम करना, यानी कि अगर आप दूध मशीन से निकालते हैं तो इसमें होने वाला आपका मजदूर खर्च बच जाएगा। तीसरा आपका प्रॉफिट है कि इस मशीन से थनों पर समान द, समान दबाव पड़ता है, जिससे कि आपके पशुओं के जो थन हैं वो भी ख़राब नहीं होंगे और काफ़ी अच्छे से आपका पशु दूध देगा। चौथा इसका फ़ायदा है अनटच मिल्क प्रोडक्शन, यानी कि बिना छुए आप अपने दूध को एक टंकी में ला सकते हैं, जिसके द्वारा एक तो दूध आपका हाइजीनिक रहेगा और दूसरा इसका फ़ायदा ये भी रहता है अनटच मिल्क का कि आपके पशुओं की जो थनैला बीमारी होती है, यानी कि थन के कई सारे रोग होते हैं, वो भी आपके पशुओं को नहीं होंगे। अब अगर हम बात करें कि मिल्किंग मशीन कितने प्रकार की होती हैं, तो मिल्किंग मशीन यहाँ पर छः प्रकार की होती हैं, जो कि पहली मशीन है हैंड ऑपरेटेड मिल्किंग मशीन। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, इस मशीन को चलाने के लिए आप लोगों को कोई मोटर अथवा इंजन की आवश्यकता नहीं पड़ती है, इसे आप हाथ से ही चला सकते हैं। इसमें आप लोगों को एक हैंडल दिया होता है जिसको अप डाउन करने से इसमें वैक्यूम बनता है, जिसके द्वारा यह मशीन काम करती है और बड़ी ही आसानी से आप लोग अपने पशुओं की मिल्किंग कर सकते हैं। हेलो, दूसरे नंबर पर जो हमारी मिल्किंग मशीन है वो है इलेक्ट्रिक मिल्किंग मशीन। इसमें पशुओं का दूध निकालने के लिए एक मोटर दी जाती है जिसके द्वारा इसमें वैक्यूम जनरेट होता है और इस मशीन की कीमत लगभग 20 से पचास हज़ार रुपये होती है, जबकि हमने जो पहले मशीन बताई है हैंड ऑपरेटेड मिल्किंग मशीन, उसकी कीमत लगभग 10 से पंद्रह हज़ार रुपये होती है। तीसरे नंबर पर अगर हमारी मिल्किंग मशीन की हम बात करें तो यहाँ पर आती है manual cum electric milking machine. ये मशीन बिजली से चलती है, लेकिन अगर आपके एरिया में बिजली की सुविधा नहीं है तो आप इसे हाथ से भी चला सकते हैं, क्योंकि इसमें आप लोगों को एक हैंडल भी दिया हुआ होता है और इसमें आपको बिजली ऑपरेटेड मशीन, इसमें मोटर भी लगी होती है, जिसका फ़ायदा ये होता है कि आप इसे दोनों तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मशीन की कीमत भी लगभग पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार रुपये के बीच होती है।
चौथे नंबर की अगर हम मिल्किंग मशीन की बात करें तो ये मशीन होती है ट्रॉली टाइप मिल्किंग मशीन, यानी कि इसमें जो मोटर होती है वो या फिर इसमें इंजन होता है उसे, और जो वैक्यूम पंप हमारा होता है उसे एक ट्रॉली के ऊपर फिक्स कर दिया जाता है, जिसे हम ट्रॉली टाइप मिल्किंग मशीन कहते हैं। इस मशीन को आप एक जगह से दूसरी जगह पर भी काफ़ी आसानी से ले जा सकते हैं। इसमें नीचे चलाने के लिए चार पहिए दिए हुए होते हैं और इसकी कीमत अगर हम बात करें तो लगभग इसकी कीमत पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर पिचहत्तर हज़ार रुपये तक होती है। अगली जो हमारी मिल्किंग मशीन है पाँचवें नंबर पर, वो है फिक्स टाइप मिल्किंग मशीन। ये एक ऐसी मशीन है जिसे आपने कई सारे बड़े-बड़े डेयरी फार्म में देखा होगा। इस मशीन के जो सारा का सारा जो पार्ट है, जैसे कि इंजन हो या फिर मोटर हो, वैक्यूम पंप हो गया, इन सभी को एक जगह फिट कर दिया जाता है और उससे एक पाइपलाइन निकाली जाती है पूरे डेयरी फार्म पर, और जहाँ पर भी आपके पशु होते हैं वहाँ पर मिल्किंग करने के लिए कनेक्शन कर दिया जाता है, जिससे कि आप अपने पशुओं की मिल्किंग काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो सारा का सारा डेयरी फार्म का दूध को आप लोग एक टैंक तक पहुँचा सकते हैं। इस मशीन की कीमत लगभग पचास हज़ार रुपये से लेकर एक लाख तीस हज़ार रुपये तक होती है। अगली जो हमारी मिल्किंग मशीन है जो छठे नंबर पर आती है वो है बाइक माउंटेड मिल्किंग मशीन। ये ऐसी मिल्किंग मशीन है जिसे एक बाइक के ऊपर फिट कर दिया जाता है, जिसे आप एक स्थान से दूसरे स्थान तक काफ़ी आसानी से ले जा सकते हो। और अगर आप कोई छोटा-मोटा व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं जिसे कि आप घर-घर जाकर दूध निकाल सकें, तो इस मशीन के द्वारा आप बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। इस मशीन की जो कीमत है वो लगभग सत्तर हज़ार रुपये से लेकर पिचहत्तर हज़ार रुपये के बीच होती है। तो दोस्तों, अब तक हमने मिल्किंग मशीन के बारे में जाना, इसके फ़ायदे, इसके प्रकार और इसकी क्या कीमत है। अब आगे हमारी दूसरी मशीन की अगर हम बात करें तो हमारी दूसरी मशीन है डंग लॉग मेकिंग मशीन। ये ऐसी मशीन है जिसका इस्तेमाल करके आप लोग पैसे भी कमा सकते हैं और हर एक dairyfarmer इसका उपयोग अपने घर पर भी कर सकता है। यह है गोबर से लकड़ी बनाने वाली मशीन। जी हाँ, जो गोबर हमारे डेयरी फार्म से निकलता है हम उसका उपयोग या तो खाद के रूप में करते हैं या फिर उसका उपयोग हम वर्मी कंपोस्ट के रूप में करते हैं, जिसकी कीमत काफ़ी कम होती है। लेकिन उसी गोबर की अगर हम लकड़ी बना लें तो उसके कई सारे फ़ायदे हैं। उसका पहला फ़ायदा है, एक तो हमारे घर के ईंधन के लिए लकड़ी का इस्तेमाल होना। दूसरा उसका फ़ायदा है कि आप लोग पेड़ों को कटने से बचा सकते हैं। तीसरा इसका फ़ायदा है कि ये उपलों की तुलना में ज़्यादा जल्दी सूख जाती हैं। चौथा इसका फ़ायदा है कि इस मशीन की मदद से आप लोग हवन की लकड़ी, बेलनाकार लकड़ी, सभी प्रकार की लकड़ियाँ अपने घर पर ही बना सकते हैं। इस मशीन की हम बात करें तो ये मशीन दो प्रकार की होती हैं। पहली होती है ऑटोमेटिक मशीन, दूसरी होती है hand operated machine. Automatic machine का फ़ायदा ये होता है कि इसमें आप लोगों को कोई मजदूर की आवश्यकता नहीं होती है, सिर्फ इसमें एक बंदा चाहिए जो इसमें गोबर डालेगा और ये अपने आप ही मोटर से चलती हैं और सामने इसमें से लकड़ियाँ बनती जाती हैं। इस मशीन की कीमत की अगर हम बात करें तो इसकी कीमत अस्सी हज़ार रुपये से लेकर नब्बे हज़ार रुपये तक होती है।
दूसरी जो हमारी मशीन है हैंड ऑपरेटेड, जैसा कि इसमें स्पष्ट है कि इसको आपको हाथ से चलाना होगा और इस मशीन की कीमत लगभग सात से साढ़े सात हज़ार रुपये होती है। इसमें आप लोगों को गोबर डालकर एक हैंडल होता है जिसको आपको घुमाना होता है पहिया टाइप, जिससे कि आपकी लकड़ियाँ बनकर तैयार होती हैं। ये हो गई आपकी दूसरी मशीन। तीसरी और जो आखिरी मशीन है वो है चाप कटर मशीन, जिसे हम कुट्टी मशीन भी कहते हैं। जो लोग डेयरी फार्म करते हैं वो लोग कुट्टी मशीन से अच्छी तरीके से परिचित परिचित होंगे। इस मशीन की डेयरी फार्मिंग में काफ़ी सारी ज़रूरत पड़ती है और इसके कई सारे फ़ायदे भी हैं। कुट्टी मशीन कई प्रकार की होती हैं, लेकिन उससे पहले हम इसके फ़ायदों की अगर हम बात करें तो एक तो इसमें चारा काटने में आपका मजदूर खर्च बच जाएगा, दूसरा है इसमें आपका समय भी बचेगा, तीसरा इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि अगर हम पशुओं को पूरा पूरा चारा रख देते हैं, यानी कि बिना उसकी कुट्टी के हम खिलाते हैं, तो आपका पशु उस चारे का बहुत सारा वेस्टेज निकाल देता है। लेकिन अगर उसी चारे को हम कुट्टी करके पशुओं को खिलाते हैं तो या तो उसे आप सूखे भूसे में भी मिला सकते हैं और आपका पशु बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं निकालेगा। तो इससे आपके चारे की भी बचत होती है डेयरी फार्म में। और अगर हम इसकी कीमत की बात करें तो कुट्टी मशीन की कीमत दस हज़ार रुपये से शुरू होकर अस्सी हज़ार रुपये तक जाती हैं, जिसकी कई तरह की वैरायटी आप लोगों को देखने को मिलेगी। अगर हम इसके टाइप की बात करें कि कुट्टी मशीन कितने टाइप की होती हैं, तो कुट्टी मशीन पहली जो होती है वो है ब्लोअर टाइप कुट्टी मशीन। इसमें अंदर एक पंखा लगने की बजाय इसमें ब्लोअर लगाए जाते हैं, जो कि चारे को काफ़ी फास्ट तरीके से कुट्टी करते हैं। दूसरे नंबर की जो हमारी चाप कटर मशीन है वो है कटर कम आटा चक्की, यानी कि इस, ये दोनों काम करती हैं। चारा तो आपका कुट्टी करेगी ही, साथ ही साथ इसमें आप आटा भी पीस सकते हैं, पशुओं के लिए दलिया भी इसमें आप दल सकते हैं। तो इसमें आपके दोनों काम हो जाएंगे। इस मशीन की कीमत लगभग पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार रुपये आप लोगों को मिलेगी। अगली जो हमारी चाप कटर मशीन है वो है गियर मोड चाप कटर। इसमें आप लोगों को चारे की साइज छोटा बड़ा करने के लिए गियर दिए जाते हैं, जिसको आप एडजस्ट करके चारे की साइज को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चौथे नंबर पर जो हमारी चाप कटर मशीन है वो है टोका चाप कुट्टी मशीन या फिर टोका चाप कटर जिसे कहते हैं। इसमें दिखने में काफ़ी बड़ी होती हैं और अंदर एक पंखा लगाया जाता है जो कि बड़ा सा पहिया होता है, उसमें दराती लगे होते हैं। ये एक मशीन देखने में बड़ी होती है, लेकिन इसकी कीमत भी लगभग तीस से पैंतीस हज़ार रुपये होती है। ये मशीन भी कई सारे बड़े बड़े डेयरी फार्म में इस्तेमाल की जाती हैं। और अगर हम बात करें कुट्टी मशीन को ख़रीदने की, तो एक अच्छी कुट्टी मशीन आप लोगों को लगभग पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर तीस हज़ार रुपये, चालीस हज़ार रुपये तक काफ़ी आराम से मिल जाएगी। और ख़रीदने की अगर आप लोगों को अब मैं बताऊं कि इन सारी मशीनों को ख़रीदना कहाँ से है या फिर ये आपको मिलेगी कैसे, तो इन मशीनों को आप घर बैठे खरीद सकते हैं। जी हाँ, जैसे हम अपने लिए कपड़े, जूते आदि मंगाते हैं ऑनलाइन, वैसे ही अब आप लोग इन मशीनों को भी घर बैठे ऑनलाइन मंगा सकते हैं। और ये काम संभव हो पाया है behtarzindagi मोबाइल ऐप की मदद से। ये एक ऐसा ऐप है जिसने किसानों की बहुत ज़्यादा मदद की है। कुछ नहीं करना है आप लोगों को, प्ले स्टोर पर जाना है, behtarzindagi ऐप डाउनलोड करके उसमें आपको लॉगिन कर लेना है। उसके बाद जो भी मशीन आप लोगों को खरीदनी है, चाहे सौ रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक की मशीनें आप इसमें खरीद सकते हैं। और behtarzindagi जो मोबाइल ऐप है वो काफ़ी अच्छा ऐप है, जिससे कि किसानों को बहुत ज़्यादा फायदे हुए हैं। एक तो जो भी सामान आप लोगों को चाहिए उसकी कई सारी वैरायटी आप लोगों को देखने को मिलेगी। स्पष्ट रूप से आप लोगों को उसमें कीमत बताई जाती है। इसमें लगभग 50 लाख से भी ज़्यादा किसान जुड़े हुए हैं। इसमें आप निःशुल्क सलाह ले सकते हैं, जो कि वीडियो कॉल के जरिए हो गया या फिर ऑडियो कॉल के जरिए हो गया। इसमें आप लोगों को 5000 से भी ज़्यादा जो विक्रेता हैं वो मिल जाएंगे। इसलिए ये किसानों के लिए वरदान साबित हुआ है, जो कि किसानों को काम को इसने बहुत ही आसान बना दिया है। तो मुझे उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना।